नमस्कार, कैसे हैं आप सब? इस स्तर का खेल महाविपदा में हो रहा है। एक चुना हुआ जनप्रतिनिधि ने, delhi के मुखिया ने आज प्रधानमंत्री के साथ बैठक में प्रोटोकॉल ऐसा तोड़ा और ऐसा घटिया गेम खेला कि मुझे नहीं लगता कि किसी भी प्रतिद्वंदी पार्टी के भी मुख्यमंत्रियों ने कभी इस स्तर का घटिया खेल खेला होगा। केजरीवाल ने आज एक ऐसी परंपरा तोड़ी जो प्रोटोकॉल के अंदर आता है प्रधानमंत्री के साथ जब बैठक होती है। आप पिछले एक साल में प्रधानमंत्री का मुख्यमंत्रियों के साथ कई बैठक आपने देखा होगा, जिसमें वो आपको वीडियोस तो आते हैं, कुछ स्क्रीनशॉट्स तो दिखते हैं टेलीविजन चैनलों पे, लेकिन आंतरिक संवाद कभी नहीं आता। आज केजरीवाल ने अपना आंतरिक संवाद टेलीविजन चैनलों को उपलब्ध करा दिया और बड़े साजिशन जब केजरीवाल अपनी बात रखते रहे तब तक का वीडियो आपको पूरे देश की MEDIA ने दिखाया, लेकिन ये संवाद वहां कट जा रहा है जहां प्रधानमंत्री केजरीवाल को झार लगा रहे हैं, जवाब दे रहे हैं। जानकारी के मुताबिक delhi के मुख्यमंत्री के इस रवैये से केंद्र बेहद नाराज है और कहा गया कि जो इंटरनल बातचीत है, जब आप पद और गोपनीयता की शपथ लेते हैं, बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जो जिसकी politics नहीं की जाती है। और आप अक्सर देखते होंगे कि प्रधानमंत्री के साथ जब संवाद होता है मुख्यमंत्रियों का, तो आंतरिक बातचीत प्रधानमंत्री भी क्या करते हैं, ये चीजें सामने नहीं आती। जब प्रधानमंत्री कंक्लूड करते हैं चीजों को तब सामने आती है। और पिछले दो बार से आप देख रहे होंगे कि इस बैठक का समापन जो है और प्रारंभ स्वयं गृह मंत्री अमित शाह करते हैं। वो प्रधानमंत्री तक ले जाते हैं कैमरे को और उसके बाद जैसे मंच का संचालन जिस तरह से होता है उस तरह से किया जाता है। हम इसे समझने की कोशिश करेंगे। दूसरी चीज जो अति महत्वपूर्ण है, हरीश Salve का अमाइकस क्यूरी से खुद को हटा लेना, इसके क्या मायने हैं। कल सुप्रीम कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया और उसके बाद से सुप्रीम कोर्ट की Lobby और खैराती MEDIA की Lobby एकदम से सुप्रीम कोर्ट के अगेंस्ट हो गई। और कल से जितने वेव लड़ाकी हैं और जितने भी ये खैराती खलिहर हैं या फिर जो पेड़ खैराती हैं, ये सबके सब सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कटाक्ष करने लगे। किस लिए? क्योंकि दिल्ली high court ने कल केंद्र को फटकार लगाई थी दिल्ली में ऑक्सीजन की कमी को लेकर। मैंने आपको शराब में बताया था कि कैसे दिल्ली high court की खबर तो MEDIA में रही, लेकिन बॉम्बे high court की खबर नहीं रही। हम आपको ये समझाने की कोशिश करेंगे कि कैसे आज जो है आपने कई चैनलों को यदि देखा होगा तो आपने महसूस किया होगा <clears throat> कि जब रिपोर्टर्स फ़ील्ड से इस बात की जानकारी दे रहे हैं तो कई टीवी चैनलों ने कट कर दिया। केजरीवाल के द्वारा प्रोटोकॉल तोड़े जाने की बात की खबर जब दिखाई जाने लगी तो लोगों ने, कई लोगों ने इस, कई चैनलों ने इसको कट ऑफ़ कर दिया। आप दिन भर देखते होंगे कि अरविंद केजरीवाल लगातार हर चैनल पर उनका जो है वो अवतरित हो जाते हैं। और इस तरह से कुछ लोग, कुछ साथियों ने लिखा है और वो लोग अब ये कमेंट्स कर रहे हैं कि सावधान, कोरोना तो फिर लौट आया, लेकिन आप चिंता ना करिए, मैं इतने विज्ञापन करूँगा कि कोरोना भी पागल होकर मर जाएगा। ये दिल्ली के मुख्यमंत्री के को सोशल MEDIA पर लोग इस तरह से लिख रहे हैं। लेकिन अब हम आपको दो तीन चीज़ दिखाएँगे कि कैसे खेला हो रहा है। कुछ चीज़ें <clears throat> देखिए कि मिनिस्ट्री ऑफ़ हेल्थ के तरफ़ से ये जो ट्वीट है वो आप देखेंगे तो ये है जनवरी सात 2021 का, जिसमें सभी सेकेंड वेव के लिए सचेत किया गया है सभी राज्यों को। लेकिन ये खेल कहाँ से शुरू हुआ है उसको देखेंगे तो congress शासित राज्य की तरफ़ से ये खबर शेखर गुप्ता ने अपने वेब पर ये डाल करके और ये दिखाने की कोशिश की है कि छत्तीसगढ़ ने कहा है कि हमें इसके बारे में कोई सचेत नहीं किया गया। जबकि इसके उलट सच क्या है कि छत्तीसगढ़ ने वैक्सीन पे काम करने से मना कर दिया अपने rahul gandhi और सोनिया गांधी को खुश करने के लिए। छत्तीसगढ़ ने स्पष्ट रूप से कहा कि हम वैक्सीन, जो इंडियन वैक्सीन है, इसे एक तरह से रिजेक्ट किया। अब छत्तीसगढ़ ने यह कहना शुरू किया कि हमें इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई, केंद्र सरकार ने हमें सचेत नहीं किया। लेकिन हमने आपको यह दिखाया कि देखिए कि ये ये कैसे मिनिस्ट्री ऑफ़ हेल्थ का जो का जो ट्वीट है वो हर राज्यों को सचेत किया गया हुआ था किस तरह से। लेकिन हम कितने सक्रिय थे, अलग बात है कि इस फाइट को हम लड़ने के लिए तैयार थे या नहीं थे, ये हम चीज़ है। <clears throat> आप एक एक चीज़ को यदि देखेंगे तो कैसे खेला हो रहा है, कैसे इस देश में अराजकता के लिए किस स्तर का गेम हो रहा है, ये धीरे धीरे समझने के बाद हम अरविंद केजरीवाल और इस पे आएँगे। लेवल ये रहा कि आप इस चीज़ को देखेंगे कि कैसे ये पाया गया कि शशि थरूर ने शशि थरूर ने एक ट्वीट कर दिया और शशि थरूर के ट्वीट से ये एक बवाल मच गया। शशि थरूर ने लोकसभा के पूर्व अध्यक्ष सुमित्रा महाजन की मौत की घोषणा कर दी। और शशि थरूर के ट्वीट के बाद ही तमाम अखबारों ने यह छापना शुरू कर दिया शशि थरूर के हवाले से कि <clears throat> मतलब यदि सोशल MEDIA नहीं होता तो सुमित्रा महाजन को संभवतः मरना पड़ जाता, क्योंकि शशि थरूर ने कह दिया। तो यही इसी चीज को मैं अक्सर कई बार समझाने की कोशिश करता हूं कि एक झूठ बोला जाता है और उसके बाद जो Lobby है वो कैसे एक्शन में आती है, उन चीजों को समझने की कोशिश कीजिए। शशि थरूर ने घोषणा कर दी, आपने देखा कि शशि थरूर ने एक ट्वीट किया कि सुमित्रा महाजन खत्म हो गई, मर गई, श्रद्धांजलि दे दिया सुमित्रा महाजन को। और सुमित्रा महाजन कौन है? लोकसभा की पूर्व अध्यक्ष हैं। सुमित, कमाल की बात यह कि सुमित्रा महाजन निगेटिव आई हैं, उसके बावजूद वो चूंकि अस्पताल में भर्ती हुई थी, कुछ परेशानी हुई थी, तो शशि थरूर ने अस्पताल में रहते हुए सुमित्रा महाजन को मार दिया। सुमित्रा महाजन मृत हो गई। और सुमित्रा महाजन जब मृत हुई तो इन अखबारों ने छाप भी दिया। हिंदुस्तान टाइम्स को देखिए और अलग-अलग ये इकोनॉमिक्स टाइम्स को देखेंगे, इन सब अखबारों ने इसको छाप भी दिया कि सुमित्रा महाजन खत्म हो गई। अब उतरना पड़ा सुमित्रा के पुत्र को और सुमित्रा महाजन के जो नजदीकी जो कुछ पत्रकार हैं, जो लोकसभा टीवी में सुमित्रा महाजन के दौर में जॉब में आए, उसमें से कई लोग जो हैं उन्होंने इस चीज को ये लिखा और कि कैसे सुमित्रा महाजन की खबर को लेकर के कि ताई अभी जिंदा है, बहुत सारी चीजें इस रूप में आई। लेकिन सच ये है कि बहुत देर तक सोशल MEDIA पर सुमित्रा महाजन को श्रद्धांजलि दी जाती रही और हजारों हजार की संख्या में सुमित्रा महाजन को लोगों ने श्रद्धांजलि दे दी। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि देखिए कि कैसे ये Lobby काम करती है, इस बात को देखिए। अब आपने देखा होगा दो चीजों को मैं आपको दिखा रहा हूं कि कैसे सोशल MEDIA पर कुछ लोगों के नाना मरने शुरू हो गए। अब देखिए ये Twitter हैंडल पर ये बड़े पैमाने पे ट्वीट्स हुए कि कुछ लोगों के नाना जो हैं वो अस्पताल में भर्ती हैं और इस तरह की खबरें चलने लगी। तो कुछ ने कुछ ने कुछ और आगे बढ़ गए, कुछ ने अपनी नानियों को मारना शुरू कर दिया और ये पूरे देश में अराजकता की स्थिति दिखाई। उसके बाद पांडे उतरा और पांडे ने मैक्स अस्पताल के बारे में ये फैलाया कि कैसे मैक्स की स्थिति क्या है। इन पूरे प्रकरणों को देखने के बाद आप पाएंगे कि पूरी पूरी स्थिति ऐसी बना दी गई कि पूरे देश में अराजकता कैसे लाया जा सके और आलम यह बनाया जा सके कि एक जगह एक Lobby ने कहना यह शुरू कर दिया कि उनकी नानी जो है अस्पताल में खत्म हो गई और पूरे बड़े पैमाने पर सबकी सिर्फ नानियां खत्म होने लगी। तो दूसरे ने शुरू किया अपने नानाओं के लिए कि उनके उनके नाना नहीं रहे। ये नाना और नानियों का खेल क्यों हुआ?
ये अराजकता की स्थिति ऐसा नहीं है कि स्थिति विकट नहीं है, स्थिति सचमुच भयावह है, लेकिन ये आलम क्यों है? और 24 घंटा जब केजरी इस रूप में अवतरित होते हैं, ये माना जा रहा है कि लोग परेशान हैं कि उनको ये अपने आप को देख करके कि केजरीवाल हर मिनट में अवतरित होते हैं। केजरीवाल के हर मिनट अवतरित होने का कारण क्या हुआ, फर्क क्या पड़ा? अब देखिए कि केंद्र सरकार ने इस बात को लेकर के जानकारी ये दी कि देखिए कि ये बड़े पैमाने पर कल से ये चल रहा है कि भारत सरकार ने बाहर से, चूंकि ये विपदा आई तो ऑक्सीजन की जो है बड़े पैमाने पर बाहर के देशों से, जर्मनी से, रसिया से, ये इस तरह से एयरलिफ्ट करा करके ऑक्सीजन मंगाए गए और पूरे देश में तब तक ये अराजकता फैलाने की कोशिश की जाने लगी। केजरीवाल खुद अच्छी अच्छी बातें करने के लिए 24 घंटे स्क्रीन पे आ गए, लेकिन दूसरी तरफ केजरीवाल के डिप्टी मनीष सिसोदिया कभी हरियाणा पे, कभी Uttar Pradesh पे गंभीर आरोप लगाते हुए नजर आने लगे। तो क्या ये समान तमाम चीजें सामान्य है? केजरीवाल ने जो प्रधानमंत्री के आ, साथ मुख्यमंत्रियों की बैठक की जो बातें लीक की, क्या इसे आप एक सामान्य घटना मानते हैं? क्या आपको लगता है कि केजरीवाल ने जो खेला किया है वो एक सामान्य घटना है? क्या केजरीवाल ने पूरे देश के सामने जिस ढंग से जो खेला किया है वो क्या एक सामान्य घटना है? और उसके बाद हर घंटे मिनट इनका अवतरित होना क्या सामान्य घटना है? देखिए, प्रोटोकॉल आप, मैंने मैंने अभी कुछ देर पहले कहा कि प्रधानमंत्री पिछले एक साल से मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक ले रहे हैं। आज उनका बंगाल में कई चुनावी सभा उनकी थी, लेकिन उसे स्थगित किया गया और ये पता चला कि शाम में पांच बजे वो एक साथ करेंगे। मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक आज उनकी है। उसके बाद जितनी भी फार्मास्यूटिकल कंपनियां हैं उसके साथ बैठक। आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री के साथ जितनी भी बैठकें हुई हैं उसका संचालन, मंच का संचालन स्वयं गृह मंत्री करते हैं और उसके बाद तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री का इंटरनल इनपुट जो है प्रधानमंत्री के द्वारा लिया जाता है। और उसके बाद जब कार्यक्रम समाप्त होता है, जब सब कुछ प्रधानमंत्री जानकारी ले लेते हैं, तो गृह मंत्री इसके समापन की घोषणा करते हैं। आज पहली बार हुआ कि बीच से लाइव टेलीकास्ट जो अरविंद केजरीवाल कहना चाह रहे थे वो ऑन जो है लीक कर दिया गया। और इतना ही नहीं हुआ, जो ही प्रधानमंत्री बोलने लगे उसको कट कर दिया गया और तमाम चैनलों को ये उपलब्ध करा दिया गया। अब उसके बाद देखिए कि रूल के मुताबिक प्रोटोकॉल जो है उसमें यह है कि ये चीजें जो है सेंसिटिव है और ये अंदर की बातें लीक नहीं हो सकती है। लेकिन केजरीवाल ने यह कुकृत्य किया।
तो क्या ये सामान्य घटना है या देश के साथ कोई बहुत बड़ा षड्यंत्र किया गया है? ये पद और गोपनीयता की शपथ के बाद इस तरह का क्या षड्यंत्र किया गया है? केंद्र सरकार ने केजरीवाल के इस रवैये पर कड़ी आपत्ति दर्ज की है कि केजरीवाल को ऐसा नहीं करना चाहिए। इंटरेस्टिंग आप ये देखेंगे कि फर्क ये पड़ता है, इसीलिए मैं कहता हूं कि सो कॉल्ड जितने भी आप जिन जिन चैनलों को राष्ट्रवादी कहेंगे, देखिए एंटी नेशनल चैनल या फिर मनी लॉन्ड्रिंग से चलने वाले चैनलों की तो आप चर्चा ही छोड़ दीजिए, उनका तो एजेंडा है केजरीवाल, दिन भर केजरीवाल दिखता है। केजरीवाल के षड्यंत्र को MEDIA ने कैसे गायब किया? चूंकि 600 करोड़ का जो मंथली पैकेज है उसका जो टुकड़ा हर चैनलों को मिलता है, उसके कारण किसी भी चैनल ने आपको केजरीवाल के खिलाफ आपको बोलता हुआ नहीं दिखाई देगा, चाहे वो अदालत लगाने वाला संपादक हो, चाहे वो भारत के लिए सब कुछ करता हो, जिस पत्रकार ने पिछले कुछ दिनों बहुत सम्मान कमाया है। आप हर पत्रकारों की इस मजबूरी को आप समझेंगे कि केजरी के खिलाफ वो कुछ नहीं बोल रहा, क्योंकि उन चैनलों, उन्हें चैनल चलाना है। मैं उसे एंटी नेशनल षड्यंत्र नहीं कह सकता, क्योंकि उन्हें चैनल चलाना है, उनकी मजबूरी है, उनकी लाचारगी है, उनकी बेबसी है, क्योंकि उन्हें अपने स्टाफ को सैलरी देनी है, अपने रिपोर्टरों को सैलरी दे रही है, बहुत सारे खर्चे होते हैं। इसीलिए मैं इस लाचारगी और बेचारगी और बेबसी के बारे में अक्सर बोलता हूं कि MEDIA जब तक इनके चंगुलों से नहीं निकलेगा। लक्ष्मी जी, बिल्कुल लक्ष्मी शर्मा जी, मैं यही कह रहा हूं कि आपने यदि दो तीन दिनों में अर्नब गोस्वामी के टोन देखे होंगे तो हर किसी पर वो बहुत एग्रेसिव होते हैं, लेकिन केजरी के प्रवक्ता को वो जलील नहीं करते हैं। केजरी के प्रवक्ता के सामने में आप अर्नब को भी देखेंगे कि वो लाचार हो जाते हैं। केजरी के प्रवक्ता गंध मचा रहे होते हैं, लेकिन अर्नब गोस्वामी भी जो मुखर हैं, दूसरे से आप अपेक्षा भी नहीं कर सकते हैं। अदालत लगाने वाले संपादक तो बहुत दूसरे ढंग से उनकी तारीफ कर लेते हैं गोल गोल कि केजरीवाल ने बहुत अच्छा काम किया है, केजरीवाल ने केंद्र को ये बताया। आप अदालत लगाने वाले संपादक की बेबसी समझते होंगे, उनके चैनल को छोड़ करके मैक्सिमम लोग चले गए हैं। तो आज नई नई लड़कियां जो है आपको दिख रही होंगी, जिन जो स्क्रीन पे आपको कभी दिखती नहीं थी, बहुत सारे ऐसे लोग दिख रहे होंगे, क्योंकि जिनको आप सैलरी नहीं दे पा रहे उन्हें नौकरी छोड़ दी या फिर आपने उनको निकाल दिया, ये कहते हुए कि तुम्हारा हाईएस्ट सैलरी है, क्योंकि अब उनके तो आका रहे नहीं, अब आका के चले जाने से तो बहुत सारी समस्याएं आ गई हैं। तो अब इसीलिए आप देखेंगे कि वो दिन रात वो जो भजन करने बैठते हैं तो अपने भजन में वो केजरी की तारीफ करते हुए दिखते हैं। कमाल की बात यह है कि आज केजरी ने इस स्तर तक प्रोटोकॉल तोड़ा है, लेकिन आप टीवी चैनलों की चुप्पी आपको कमाल की दिखेगी। कमाल की ये देखेगी कि केजरी अपनी बात कह रहे हैं, केजरी रोध होकर के ऐसे विक्टिम की तरह खेल रहे हैं। देखिए केजरी के खेल को देखिए, तब आप समझेंगे कि ये केजरीवाल ने जो आज काम किया है वो सामान्य नहीं है, बेहद असामान्य है। और ये Lobby गैंग है जिसको हमने आपको बारी बारी से दिखाने की कोशिश की है कि कैसे देश में अराजकता की कोशिश की जा रही है। ये पूरा प्रयास अराजकता का है। delhi एक कस्बाई शहर है, एक कस्बाई राज्य है जो कस्बा की तरह है, इसका पूरा जो पावर है वो कायदे से राज्यपाल के पास है। एक मुख्यमंत्री जो बेहद लाचार है, जिसने अपने छह साल के कार्यकाल कार्यकाल में दिल्ली में एक भी अस्पताल नहीं खोला, एक भी अस्पताल नहीं खोला। मोहल्ला क्लिनिक उसका गाय और भैंस और बकरियाँ चर रही होती हैं, लेकिन उसने पूरा 600 करोड़ का पैकेज MEDIA के मुँह में ऐसा मारा है कि 24 घंटे एक राज्य का मुख्यमंत्री उसका सौवां हिस्सा भी जो देश के जो बाकी के 28 राज्य हैं उसके मुख्यमंत्री आपको कहीं नहीं दिखते होंगे। मैं कह रहा हूँ कि किसी भी, देखिए दिल्ली एक कस्बाई राज्य राज्य है, एक छोटा सा एक शहर नुमा राज्य है, लेकिन उसका मुख्यमंत्री 24 घंटे स्क्रीन पे होता है। इतना ही नहीं, आप यूट्यूब चैनलों पे भी देख लेंगे तो वो दिखाई दे देगा, आप सोशल MEDIA पर जाएँगे वहाँ पर भी दिखाई दे देगा, क्योंकि इतनी पैकेजिंग की गई है कि इसकी पैकेजिंग, इसकी मार्केटिंग करने के लिए संपादकों को उतरना पड़ता है। और ऐसी स्थिति की गई है कि आज जब केजरीवाल ने जो इतना घटिया स्तर तक काम किया कि प्रधानमंत्री के साथ जो मुख्यमंत्रियों की बैठक थी उसे सार्वजनिक कर दिया, लेकिन टीवी चैनलों के जब रिपोर्टर्स ने बताना शुरू किया कि प्रोटोकॉल का उल्लंघन है, तो अंदर से एंकरों की तरफ से ही आया कि भाई इसे कटअप कटअप करो और केजरीवाल के बारे में कुछ भी नहीं बोलना है। और उसके बाद कटअप हो गया। इंटरेस्टिंग ये देखिए कि जितनी बात केजरीवाल को कहना था उतना ही कहा, और केजरीवाल को रोकते हुए जब प्रधानमंत्री मोदी ने बात की वहाँ से वो वीडियो कट है। मतलब pm क्या बोलना चाह रहे हैं ये चीज नहीं, क्योंकि ये इसका मतलब ये है कि कहाँ से उपलब्ध कराया गया वीडियो, ये चीजें साफ हो गई। तब आप सोचिए, तो उसके बाद आपको चीजें समझ में आ जाएगा कि ये पूरा खेल क्या है, ये पूरा खेल क्या है और ये Lobby कैसे काम कर रही है। तब आपको समझ में आएगा कि ये मामला इतना ही नहीं रुक रहा है। ये जो अराजकता फैलाने की कोशिश की जा रही है, ये जो भय का माहौल बनाया जा रहा है, ये जो डर का माहौल बनाया जा रहा है देश में, एक तरफ डर का माहौल, कुछ नहीं है जी, कुछ नहीं है। आप देखिए कि पूरा खैराती पांडे गिरोह जो है वो हर अस्पताल के में अव्यवस्था के बारे में पूरा फैला रहा है कि हर जगह पूरे देश में अव्यवस्था फैला हुआ है, क्योंकि डर ही बिकता है। और इसीलिए पूरे टेलीविजन चैनलों पे आपको डराया जा रहा है, डर बेचा जा रहा है आपके, आप, आपको लेकर के। हालात निश्चित रूप से खराब है, लेकिन जिस तरह से डर बेचा जा रहा है उसको समझिए। डर बेचने से ही अस्पताल चल पाता है। आप अक्सर जब डॉक्टरों के पास जाते होंगे तो सामान्यतः डॉक्टर क्या कहते हैं, आज आप मरीज को ले आए, वरना यदि आज नहीं लाते तो पता नहीं क्या होता। आप 99% डॉक्टरों के परिसर में जब बड़े अस्पताल में आप जाएँगे तो आपको यही कहा जाएगा, आज आप ले आए, आज यदि नहीं लाते तो पता नहीं क्या होता। और उसके बाद आपसे कहा जाएगा कि ये टेस्ट है, ये कराना है, और ये आज यदि नहीं कराए ऑपरेशन तो फिर समझ लीजिए आपका क्या होगा। अब डॉक्टर ऐसा डरा देगा आपको, सिस्टम ऐसा डरा देगा आपको कि आपको वो काम कराना ही पड़ेगा।
ये डर बेचने का धंधा है, यही खेला है। आप कहीं पर भी जाइए तो ये स्थिति आपको दिखाई देती है और इसी डर को आज के, आज की तारीख में बेचा जा रहा है। और पूरे सोशल MEDIA पर आप टीवी देखना बंद कर देंगे तो आपको किसी का नाना मरने का एक गैंग चलना शुरू करेगा। ये ये लिबरल गैंग जो है, ये देखिए कि सबके सबके नाना मर रहे हैं और ये पूरा मुहिम चलाया गया अपने नानाओं को लेकर के। तो फिर दूसरी तरफ चलाया गया नानियों को लेकर के, इन सबकी नानियाँ खत्म हो गई। ये क्या ये सामान्य चीजें हैं? क्या यूँ ही हो रहा है? ऐसे ही हो रहा है? तब उसके बाद congress राज्यों की तरफ से यह चलना शुरू हुआ कि उन्हें गुमराह किया गया और उसके बाद यह पाया गया कि छत्तीसगढ़, इस चीज को देख लीजिए कि कैसे शेखर गुप्ता ने इसकी मार्केटिंग की कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने कहा है कि हम, हम और अपने रिपोर्टरों के माध्यम से कह दिया कि छत्तीसगढ़ ने कहा कि हमें किसी ढंग की जानकारी नहीं थी। लेकिन सच ये है कि कहते हैं ना कि रिकॉर्ड जो है वो, वो उस, उसको छुपाया नहीं जा सकता। ये स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जो ये ट्वीट है ये आपको ये पूरी तरह से दिख गई है। अब ऐसा माहौल बनाया गया कि सब कुछ पूरी तरह से चौपट हो चुका है, सब खेल खत्म हो चुका है। मैंने इसीलिए आपको फिर से रिपीट करके दिखाया कि कैसे सुमित्रा महाजन के लिए झूठ फैलाया गया और उस झूठ का स्तर ये कर दिया गया कि स्वयं अखबारों ने ये छाप दिया क्योंकि, क्योंकि ये शशि थरूर के द्वारा था। अब हम आप तो आते हैं हरीश Salve पर। अब देखिए, हरीश Salve ने अभी पिछले कुछ दिनों पहले अर्नब गोस्वामी के चैनल पर एक इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने Lobby के बारे में जिक्र किया था कि Lobby कैसे खेला कर रहा है। हरीश Salve ने अभी मात्र एक हफ्ता हुआ है, इसने अर्नब गोस्वामी को इन्होंने इंटरव्यू दिया और सुप्रीम कोर्ट के Lobby के बारे में उन्होंने बहुत कुछ बताया। अब आप देखिए कि कल सुप्रीम कोर्ट ने हरीश Salve को, चूँकि देश में आज की डेट में माना जाता है कि हरीश Salve से बड़ा काबिल वकील कोई है नहीं, तो हरीश Salve को अमाइकस बनाया सुप्रीम कोर्ट ने। Salve अमाइकस बने और Salve के अमाइकस बनते ही पूरे, पूरी ढंग से एक तरह से बवाल मचा दिया गया। तब आपको समझ में आएगा कि Salve के तरफ से ये बवाल क्यों मचे, Salve को लेकर के बवाल क्यों मचाया गया। दरअसल इस Lobby ने ये खेला कर दिया था कि सुप्रीम कोर्ट का आज आपको हरीश Salve क्या कहते हुए नजर आ रहे हैं। हरीश Salve दरअसल बेसिकली आपको यही कहते हुए नजर आ रहे हैं कि जो अर्नब के साथ इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट को Lobby ने एकदम से एक Lobby ने अपने गिरफ्त में ले लिया हुआ है। कुछ यूट्यूब चैनल्स पे सुप्रीम कोर्ट में जिन्हें Lobby कहते हैं हरीश Salve, वो पीछे पड़ गए, कूद गए और कल से वो सुप्रीम कोर्ट की साख को चौपट कर रहे हैं। जैसे जस्टिस रंजन गोगोई के समय में किया था, राम मंदिर के समय में कपिल सिब्बल एंड गैंग ने, वैसे ही पूरा एक गैंग उतर गया। सुप्रीम कोर्ट ने जो कल स्वतः संज्ञान लिया, उसको उसे उसके खिलाफ एक गैंग उतर गया और ये सवाल करने लगा कि हरीश Salve क्यों।
अब आलम यह है कि हरीश Salve को बैकफुट पे आना पड़ा। इनकी ताकत को आप ऐसे समझिए, इसीलिए मैं कहता हूं ये छोटे मोटे इनके इनके खेल को समझिए। एक झूठ फैलाता है अस्पताल में बैठ करके, पत्री पत्नी हंता का आरोपी जो है शशि थरूर, सुनंदा पुष्कर मामले में चार्जेस फ्रेम पे चल रही है बहस, मुश्किल में फंसने वाला है शशि थरूर खुद ही। एक अखबार शशि थरूर फैलाता है और शशि थरूर को उस अखबार को जो लुटियन MEDIA का गैंग उसे पूरा फैला देता है और उसके बाद सोशल MEDIA पर सुमित्रा महाजन की हत्या हो जाती है, मौत हो जाती है, सुमित्रा महाजन मर गई। इस चीज को बड़े पैमाने पर सब श्रद्धांजलि देना शुरू कर देते हैं। सुमित्रा महाजन के साथ काम करने वाले लोगों को आना पड़ता है, उससे कोई नहीं मानता। तब सुमित्रा महाजन के बेटा को एक वीडियो जारी करना पड़ता है और कह, सुमित्रा महाजन के पुत्र कहते हैं कि मैं उनका छोटा बेटा बोल रहा हूं और मम्मी एकदम बिल्कुल सुरक्षित है, ताई देश की ताई एकदम सुरक्षित है। तब जाकर के ये चीजें रुक पाती हैं, वरना यदि सोशल MEDIA नहीं होता तो सुमित्रा महाजन को संभवतः अपना अंतिम संस्कार करा लेना पड़ता। ये Lobby ऐसी है जो गुजरात में जमीन के अंदर से कब्र से निकाल निकाल करके उसके लिए पैसे जो हैं कुछ एनजीओ ने इकट्ठे किए थे। ये ऐसी Lobby है। ये Lobby ऐसी है कि जो चाहती है सुप्रीम कोर्ट में वही होता है। और ये बात कहना पड़ता है देश के पूर्व चीफ जस्टिस जस्टिस रंजन गोगोई को कि पूरा Lobby क्या है। इस Lobby की किस्मत देखिए कि एक साल से जो ये विपदा इस देश पर है या पूरी दुनिया पर है, इसके कारण रंजन गोगोई जैसे लोग इस पूरे मामले को सुप्रीम कोर्ट में रख नहीं पाए। ये सामान्य मामला नहीं है। माधवी जी कह रहे हैं, the people of Delhi giving him such a big majority, that's why Kejriwal has such confidence to be like this. I am sure Delhi will elect him again. Madhavi ji, आज भी मुझे लग रहा है आप ठीक कह रहे हैं कि ये आदमी, इस आदमी को पूरा ओवर कॉन्फिडेंस है। इस आदमी को ऐसा लग रहा है कि bjp के पास दिल्ली में कोई ऐसा कोई नेता है नहीं और congress एक मृत पार्टी है और जो सो कॉल्ड जो सेकुलर वोट है वो उसकी तो इसकी लाचारगी है। लेकिन आज जो कुछ भी केजरी ने किया है, और केजरी, मुझे लगता है कि केजरी सबसे बेहतरीन तरीके से खेल रहे हैं। केजरी से बेहतर कोई कोई खेल नहीं रहा है। केजरीवाल के पूरे फै-, आप फैक्ट को यदि देखेंगे तो आप देखेंगे कि केजरीवाल लगातार आते हैं, तारीफ करते हैं प्रधानमंत्री की, केंद्र सरकार की, तुरंत कहते हैं कि ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है, और तुरंत पूरी जो ही स्थिति लचर हो जाती है, क्योंकि कुछ करना तो है नहीं, तो पूरी तरह से केंद्र पे आरोप लगा देते हैं। दूसरी तरफ अपने डिप्टी मनीष को उतारा हुआ है कि मनीष दिन रात कहेगा कि Uttar Pradesh, चूँकि जो जो बॉर्डर राज्य है delhi का, बिहार, Uttar Pradesh और हरियाणा, इन दोनों राज्यों में bjp की सरकार है तो ये कहना शुरू करेगा कि हमारे ऑक्सीजन को रोका गया है, हमारे पास ऑक्सीजन आने नहीं दिया जा रहा है। जबकि स्थिति हर राज्य की बुरी है, हर किसी की बुरी है, क्योंकि एकाएक जिस चीज की कोई मांग नहीं होती थी उसकी मांग इस कदर बढ़ गई है। अब इस पूरी प्रक्रिया को समझने के बाद मुझे आप समझ में आ रहा होगा आपको कि इस देश में राजनीति किस स्तर तक घटिया हो रही है, कैसे इन इन लोगों का पावर क्या है कि एक आदमी देश के पूर्व लोकसभा अध्यक्ष को बहुत आसानी से मार देता है, उसके बाद पूरे वेबसाइटों पे अलग-अलग अखबार जो है उसको छाप देते हैं, सोशल MEDIA पर उन्हें मृत साबित कर दिया जाता है। इसका मतलब उनके पुत्र को आना पड़ता है, बचाव कहना पड़ता है कि नहीं मेरी मम्मी जिंदा है, वरना उन्हें अंतिम संस्कार अपनी मम्मी का करना पड़ जाता सुमित्रा जी का। ये, ये प्रभाव है इस Lobby का कि बिना किसी चीज फैक्ट को जांचे हुए केजरीवाल की बात को सच मान लेना है कि केजरीवाल जो कह रहे हैं वही सच है। पिछली बार भी delhi के बदहाली को अंत में जब गृह मंत्री को मैदान में उतरना पड़ा तब जाकर के चीजें ठीक हुई। और पूरा Lobby इस, इसमें लगा हुआ है कि बंगाल में चुनाव हो रहा है और पूरा सिस्टम जो है चुनाव पे लगा हुआ है। और इसीलिए मैं कहता हूं कि बंगाल का चुनाव इतना प्रभावशाली होगा, उसके बाद भी ये Lobby दूसरे ढंग से खेल खेलेगी। ये Lobby खेल ऐसे खेलेगी कि ये Lobby बाद में जीत और हार का अपने ढंग से विश्लेषण करेगी, लेकिन ये अतीत की बात, ये सच अपने ढंग से आएगा। लेकिन आज जिस तरह से केजरीवाल ने खेल किया है, केजरीवाल ने जिस तरह से आज पूरे प्रोटोकॉल को तोड़ा है, उसके बाद भी MEDIA में उसकी उस, उस, उसके विश्लेषण पे चुप्पी होना, फिर मैं इसीलिए कहता हूं कि तब कि इस देश में जब तक इस देश में जब तक MEDIA को आजाद नहीं किया जाएगा इन इनके चंगुलों से, इन लॉबीज के चंगुलों से जब तक आजाद नहीं किया जाएगा, तब तक चीजें ठीक नहीं हो पाएगी। क्योंकि आपको कोई बता नहीं, आप समझ लीजिए कि कितनी लाचारगी और बेबसी हो जाती है सरकार और सिस्टम की। और इस समझ लीजिए कि कस्बा नुमा राज्य का मुख्यमंत्री 24 घंटे स्क्रीन पे होता है और उस झूठ को वो 100 बार बोल करके ऐसा विक्टिम कार्ड खेलता है जैसे लगता है सिर्फ और सिर्फ वही सही है। ऐसे कंडीशन में आप इस बात को लेकर के बेहतर तरीके से समझ पाए गए होंगे कि हरीश Salve को क्यों बैकफुट पे आना पड़ता है। जो हरीश Salve अभी 4 दिन पहले कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का Lobby इस कदर हावी है, उस Lobby के सामने यदि हरीश Salve जैसा कद्दावर वकील लाचार है कि एमाइकस क्यूरी उन्हें बनाया गया है, कोर्ट का सलाहकार वकील सुप्रीम कोर्ट ने अपना बनाया और उसे वापस लेना पड़ा, जिसके कारण नेक्स्ट हियरिंग हो गई कि तारीख लग गई, या सुप्रीम कोर्ट को जो कोरोना पर एक, एक निर्णायक जिरह कर, करवानी थी, एक निर्णायक फैसले लेने थे, सुप्रीम कोर्ट ने इसे टाल दिया चार दिनों के लिए। क्यों? क्योंकि ये माइकस क्यूरी जिसे बनाया था वो Lobby का शिकार हो गया। इसीलिए समझ जाइए कि इस ऐसे विपदा में भी किस स्तर की राजनीति होती है, ये आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। MEDIA आतंकवाद को वैक्सीन कब आएगी, MEDIA आतंकवाद की वैक्सीन कब आएगी, ये एक बहुत अच्छा सवाल किसी साथी का था। अब इसमें आप किस रूप में आप इन इस इन सब चीजों से लड़ पाएंगे, ये अपने आप में महत्वपूर्ण है कि अब क्या कहा जाए कि ये ये आतंकवाद कब काम करेगा। लेकिन सवाल ये है कि इस MEDIA आतंकवाद, इसकी भी तो अपनी एक लाचारगी है, ये बेबसी है, उसको भी ऐड से चलना है, उसका भी बहुत सारा खर्चा है टेलीविजन का, कैसे चलेगा वो? वो यदि किसी पार्टी के फंड से चलेगा, किसी सरकार के फंड से चलेगा, और जब ये तय होगा कि कोई एक चैनल यदि उसको मना कर देगा। आज मैंने जब देखने की कोशिश की, कई बार मैं तो एकदम बिल्कुल स्ट्रिक्ट रहता कि टीवी देखना नहीं और आप लोगों से कहता हूं, मगर विश्लेषण करने के लिए कई बार हमें सर्च करना पड़ता है। हमने देखा कि एक टेलीविजन चैनल का रिपोर्टर बहुत अच्छे ढंग से विश्लेषण कर रहा था इस प्रोटोकॉल को, लेकिन एंकर को प्रेशर डाला गया कि कट ऑफ करो, और उसने कट ऑफ किया और खबर चेंज कर दी गई इतने महत्वपूर्ण इशू पे, क्योंकि आपको हर चैनल को फिर, फिर उसका ऐड जाएगा केजरीवाल को, आपको नहीं जाएगा। तो आप समझिए कि आप किन सब चीजों से वंचित हो जाएंगे। ऐसे समय में जब पूरे देश में इकोनॉमिक क्राइसिस है, वैसे समय में केजरीवाल जैसे लोग टेलीविजन चैनलों के लिए भाग्य विधाता के रूप में सामने आए, तो कोई भी केजरीवाल से पंगा नहीं ले सकता। समझिए, यदि केजरीवाल, यदि delhi का मुख्यमंत्री इस कदर लचर कर सकता है किसी मतलब पूरे MEDIA इंडस्ट्रीज को, तो फिर दूसरे मुख्यमंत्री क्या कर सकते हैं, या आप बेहतर तरीके से इन सब चीजों को समझ पाएंगे। और लाचारगी बेबस की ये कि हरीश Salve जैसे वकील को वापस आना पड़ता है। उनसे अपेक्षा थी कि वो एमाइकस क्यूरी बन करके चीजों को सामने रखेंगे, लेकिन Lobby ने एक तरह से उन, उन्हें भी लचर स्थिति में ला दिया। ये आलम है। तब आपको फैक्ट जो है, मुझे लगता है ये बेहतरीन तरीके से आप इस, इन सब चीजों को समझ पाएंगे कि खेल किस स्तर तक होता है और कहां तक बातें जाती है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, बहुत आभार। मैं इसीलिए इस विश्लेषण को लेकर के आया कि इस Lobby के खेल को समझना आप सबके लिए जरूरी है। Lobby के खेल को नहीं समझेंगे तब समझ में नहीं आएगा कि MEDIA की लाचारगी और बेबसी क्यों है, क्यों टेलीविजन चैनलों पे 24 घंटा केजरीवाल छाए रहते। जिन लोगों की कोरोना से मौत नहीं हो, पता नहीं इस तरह के ऐड देख करके ही उनका पता नहीं क्या हो जाए। 24 घंटे आप सर्च करके चैनल बदल लेने से भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन देखिए, सबसे हम बात ये कि ऐड उनकी अपने अपने सरकार का बजट है, लेकिन प्रोटोकॉल तोड़ना प्रधानमंत्री के साथ ये अपने आप में दिखाता है कि व्यवस्था कहां जा रही है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।